एकता के बारे में जो काम मोहम्मद अली जिन्ना नहीं कर सके वो काम करना चाहती है। गांव-गांव में अगड़ा स्थान और पिछड़ा स्थान बनाना चाहती है। ये सच नहीं है कि हिंदुस्तान में चारों तरफ रोजगार की बरसात हो रही है, लेकिन रोजगार अगड़ी जात के लड़के लड़कियों के हिस्से में नहीं आ रहा है। रोजगार सूख गया है, निजी क्षेत्र में रोजगार हो नहीं रहा है और सार्वजनिक क्षेत्र में रोजगार सेना में, पुलिस में, स्कूल के मास्टर में है। और उस भर्ती में भी क्या अगड़ा क्या पिछड़ा, जिसके कंधे पर लक्ष्मी माता का हाथ नहीं है उसको रोजगार मिल रहा है। आरक्षण के अंदर भी पैसे का जोर चल गया है। ये किसी भी साथी को मिलके पूछ लीजिए। जो पिछड़े बच्चे हैं, जो कई शताब्दियों से वंचित जमातों के बच्चे हैं, उनको लगता है कि किस जात में पैदा हो गए, और ये जात बदलती नहीं है। धर्म बदल जाएगा लेकिन जात नहीं बदलेगी। तो मेरी जिंदगी एक बड़ी दुर्घटना है, मेरे लिए इस मुल्क में कोई स्थान नहीं है। और जब मैं शिकायत करता हूं तो लोग चिकोटी काटते हैं, अरे यार क्या शिकायत करते हो, तुम तो सरकारी दामाद हो, अमुक जाति के बीच से आते हो तो 15% और अमुक जातियों के बीच में से आते हो तो 27%। चलो चलो, सब तो तुम ही लूट के खा रहे हो, सारी मलाई तुम्हारे हिस्से आ गई गांधी जी और अंबेडकर जी के चक्कर में। उसके अपमान और उसके अभाव दोनों ने मिलकर के आज हिंदुस्तान के बेरोजगार नौजवानों के बीच में जो पिछड़ी जमातों से आते हैं, तथाकथित पिछड़ी, वो पिछड़े नहीं हैं, वो कर्मजीवी हैं, श्रमजीवी हैं। वो उन जमातों से आते हैं जिनके बनाए हाथों से हमारे पांव में जूता है, हमारे बदन पर कपड़ा है, हमारे पेट में खाना है। लेकिन मंदिर मस्जिद के मालिकों ने उनको अगड़ा पिछड़ा बना दिया और संविधान उनको भारतीय बनाना चाहता है। आज जो बेरोजगारी का सवाल है और उससे जुड़ा हुआ शिक्षा का सवाल है, इसको कोई नहीं उठाता। क्यों नहीं उठाता भाई? तुम अगर समाजवादी हो तो लोहिया जयप्रकाश तो उठाते थे, तुम्हारे गले में घिघी क्यों बंधी हुई है? अगर तुम मार्क्सवादी हो तो रणदिवे और नंबूदरी पाद तो उठाते थे, ज्योति बसु और राजेश्वर राव तो उठाते थे, सुरजीत तो उठाते थे, तुम क्यों नहीं उठाते? और अगर तुम कांग्रेसी हो तो नेहरू इंदिरा तो कहते थे कि तरक्की का रास्ता शिक्षा के जरिए बनेगा। अगर तुम अंबेडकरवादी हो तो बाबा साहब ने तो कहा था शिक्षित बनो, संगठित बनो और संघर्ष करो, फिर शिक्षा के सवाल पर क्यों चुप हो? इसलिए चुप्पी है शिक्षा के सवाल पर कि शिक्षा गरीब की गाय हो गई है, जो आ रहा है वही उसको दूह रहा है। चारों तरफ सरकारी विश्वविद्यालयों कॉलेजों में भ्रष्टाचार है, बच्चों की भर्ती से लेकर के मास्टरों की भर्ती तक। अभी हरियाणा के लोगों ने अपने साथियों को सलाम किया, उनसे लंच की छुट्टी में पूछिएगा कि तुम्हारा तथाकथित किसान नेता मुख्यमंत्री आजकल कहां रहता है, उसकी कोठी कहां है, उसका बंगला कहां है, हमको उसको मिलना है। वो हरा साफा बांध के घूमा करता था। हरियाणा वाले आंख नीची करके कहेंगे, भाई साहब क्या बताएं, बहन जी मत पूछिए, आजकल वो जेल में है। क्यों जेल में है? किसानों के लिए जेल में है, नौजवानों के लिए जेल में है, या बेईमानों के लिए जेल में है? हरियाणा का मुख्यमंत्री पुराना तिहाड़ में सड़ रहा है क्योंकि उसने मास्टरों की भर्ती में घूस ली थी। अगर यूपी वालों से आप बात करें कि भाई तुम्हारा उच्च शिक्षा आयोग तो बड़ा शानदार है, सारे हिंदुस्तान से लोग इलाहाबाद, अलीगढ़, बनारस, लखनऊ पढ़ने जाते थे, आजकल हमारे बच्चों का दाखिला भी मिल जाए तो नहीं जाना चाहते। क्या हो गया उत्तर प्रदेश शिक्षा आयोग को? उसका अध्यक्ष कौन है? आंख नीची हो जाती है। वो अध्यक्ष क्या नरेंद्र देव की परंपरा का है, जाकिर हुसैन की परंपरा का है, राधा कृष्णन की परंपरा का है, मदन मोहन मालवीय और सर सैयद अहमद की परंपरा का है? जी नहीं, वो मामूली टुटपुंजिया घूसखोर था जिसको हाई कोर्ट में नौजवानों ने जाके शिकायत किया और हाई कोर्ट ने कहा कि होगा तुम्हारा रिश्तेदार मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश, क्योंकि वो मैनपुरी का है, इसको निकालो, इसको जेल में भेजो, क्योंकि उत्तर प्रदेश में इसने आग लगा दी है, भ्रष्टाचार से सड़ा दिया उत्तर प्रदेश। और पंजाब में अकाली दल की सरकार है, वाह वाह, गुरु नानक की बार बार अरदास करते हैं, हमेशा जो बोले सो निहाल, सत श्री अकाल, लेकिन दिल में शैतान का घर है। पंजाब के उच्च शिक्षा आयोग का अध्यक्ष, उसके बाथरूम में पैसा मिला, उसके बेडरूम में पैसा मिला, इतना काली कमाई उसने की और आज पर मुकदमा चल रहा है। और तमिलनाडु और महाराष्ट्र और कर्नाटक का क्या कहना। तो शिक्षा के सवाल को, रोजगार के सवाल को इन्होंने दुधारी गाय बना लिया है, पैसा कमाने का औजार बना लिया है और आज उसको छुड़ाने का काम एक बड़ा मंच Swaraj Abhiyan के द्वारा बनाया गया, शिक्षा स्वराज के रूप में काम शुरू कर रहा है। उत्तराखंड में तो हमारे शिक्षा स्वराज के लोग एक एक जिले में गए, दूर तिब्बत बॉर्डर तक गए, नेपाल बॉर्डर तक गए, पूछने के लिए शिक्षा का क्या हाल है।
आपको मालूम है कि आज से कुछ साल पहले तक श्री राजीव गांधी के जमाने में तो हिमाचल में, उत्तराखंड में पढ़े बच्चों को बेहतरीन माना जाता था। आज वहां पर अभिभावक रो रहा है, बच्चा परेशान है, बच्ची बेहाल है, क्योंकि पूरी शिक्षा का व्यवसायीकरण हो गया है और लोगों को समझ में नहीं आता। सांप छछूंदर की गति हो गई है। बच्चे को पढ़ाएं तो बुरा और न पढ़ाएं तो और भी बुरा। तो शिक्षा और स्वराज का मुद्दा आपको उठाना है और ये वैकल्पिक राजनीति का दूसरा खंभा बना है। एक तीसरी बात है जिसको बोलने में हम शर्माते हैं, दिल्ली में तो हम बहुत घबराते हैं, आपसे भी पूछेंगे तो आप बचाएंगे अपने को, बोल बचाने की कोशिश करेंगे, और वो है हिंदुस्तान में बिगड़ रहा सामाजिक रिश्तों का मामला। जिन पुरखों के साथ हमको अदब मिला, जिन पड़ोस की मां मौसी बहनों के बुआ के साथ रिश्ता बना, वो हमारे धर्म की नहीं थी, वो हमारे जात की नहीं थी, लेकिन हमारे पड़ोस की थी, हमारी मां की सहेली थी, हमारे दादा के दोस्त थे। और जब वो आते थे तो कहते थे कि चचा को सलाम करो, बाबा के लिए कुर्सी लाओ, बुआ आई है पानी पिलाओ। आज वो सब दरक रहा है। 70 साल पहले एक बार गुनाह कर चुके हैं हम लोग। हिंदू को बताया गया कि मुसलमान से ज्यादा खतरनाक कोई नहीं है। अंग्रेजों को बर्दाश्त कर लो, मुसलमान को तो भगा के छोड़ना है, पवित्र नहीं है भारत। रसखान से ज्यादा हिंदुओं के सबसे बड़े देवताओं में से एक शानदार देवता कृष्ण की पूजा में जो रसखान ने लिखा है, अभी किसी भी हिंदू भक्त को उस ऊंचाई तक पहुंचने में बड़ा वक्त लगेगा। मानुष हो तो वही रसखान, बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन। आजकल के तो जो गौरक्षक हैं, हिंदू भक्त हैं, मैं बनारसी हूं इसलिए ज्यादा जिम्मेदारी से बता रहा हूं आपको, उनकी आंखों में जो सपना है उसमें ब्रज नहीं है, गोवर्धन नहीं है, कन्हैया नहीं है, उसकी निगाह में अमेरिका है, यूरोप है, कनाडा है। मानुष हो तो वही मेहरबान, बसो अमेरिकन गांव के ग्वारन। ये अमेरिकावादी हैं, ये ब्रजवादी नहीं है। ब्रजवादी तो जमुना मिशन है जो वहां के कुंडों को फिर से साफ कर रहा है, वहां पर पेड़ लगा रहा है, गिरिराज जी की परिक्रमा को ठीक कर रहा है। हमारी आस्था और हमारे परंपरा को बचाने वाले तो बिस्मिल्लाह की सहनाई है, जिसको सुने बिना बनारस के काशी विश्वनाथ उठते नहीं हैं। और हमारे औलिया निजामुद्दीन की दरगाह में जब तक हिंदू ना आवे, मुसलमान ना आवे, सिख ना आवे, तब तक ईसाई ना आवे, औरत मर्द ना आवे, तब तक औलिया साहब की दरगाह में कव्वाली ठीक से पूरी मानी नहीं जाती। ऐसे ही हर कोई, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, अगर मत्था टेकना चाहता है, तकलीफ में है, आंसू पोंछना चाहता है, तो गुरुद्वारा खुला हुआ है। अकेला धर्म जो बिना जात पात धर्म के भेद के रोटी का लंगर चलाता है, भूखे को रोटी देता है। और विवेकानंद ने कहा था कि भूखे का भगवान रोटी में रहता है, वो न हिंदू है न मुसलमान है, वो इंसान है, और उसको रोटी दो, उसकी सेवा करो। लेकिन ये गर्दन काटने की सियासत करते हैं। तो ये है अमन कमेटी का काम। दलित को लगता है, एक लड़का था बेहद जहीन, हैदराबाद में पढ़ता था, वजीफा था, लेकिन मां से वो ये पूछता था कि मां ये कौन सी जात है जिसमें हम और तुमने जन्म लिया है, क्यों हमको गाइड नहीं मिलता, क्यों हमारी बेइज्जती होती है, हमारे लिखे को हमारा मास्टर नहीं पढ़ता, हमारे माथे पर लिखी हमारी जात को पढ़ता है और बार बार कहता है कल आना परसों आना, और 7 महीने से वाइस चांसलर वजीफा नहीं देता। ये रोहित वेमुला का मतलब क्या हुआ? मैं हिंदुस्तानी नहीं हूं, मैं भारतीय नहीं हूं, मुझे दलित दलित कह के किनारे में क्यों किया जाता है? और उसको हॉस्टल से निकाला गया तो उसके बगल में एक ही तस्वीर थी, जिस तस्वीर को देख करके आज भी हिंदुस्तान के 15% अनुसूचित जाति के लोग जो करीब करीब 20 करोड़ हो गए, एक ही तस्वीर है जिसकी वजह से वो टिके हुए हैं, लड़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, जो रोहित वेमुला के हाथों में थी जब हमने उसको उसके हॉस्टल से निकाला, वो थी तस्वीर बाबा साहब अंबेडकर की। उसके सपने और अंबेडकर के सपनों में तो समानता है, लेकिन हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति की आवाज में ये दम नहीं है कि हिंदुस्तान के दलितों को, हिंदुस्तान के पिछड़ों को, आदिवासियों को यकीन दिला सकें कि ये मुल्क तुम्हारा है। क्योंकि वो कहते हैं कि तुम्हारे पुरखों ने तो ये ये पाप किए थे, अब उसका फैसला तुमको करना होगा। गोश्त है भैंसे का, कह दिया है गाय का गोश्त है। और फिर हम ऐसे दीवाने हो गए हैं, इतने असुरक्षित हो गए हैं, इतने घबराए हुए हैं कि कौवा कान ले गया, कान ले गया, कान ले गया, तो कौवा के पीछे दौड़ते हैं, कान सही सलामत है कि नहीं देखते नहीं। तो साथियों, अमन कमेटी का काम जो हिंदुस्तान की शर्म है, जिस पर हिंदुस्तान दो ही चीजों पर हमारी निगाहें नीचे झुकती हैं दुनिया की बिरादरी में, और इसको आपको याद रखना। एक, जिस तरह से हम हिंदुस्तान की औरतों का अपमान करते हैं, और मुझे सलाम करना है Swaraj Abhiyan के संगठनकर्ताओं को कि आज इस सम्मेलन में हर चौथी कुर्सी पर एक बहन बैठी हुई है, और ये बहुत बड़ी बात है। एक दिन ऐसा आएगा जब हर दूसरी कुर्सी पर एक बहन, एक बेटी, एक मां बैठी रहेगी। ये हिंदुस्तान को बनाने वाली दो ताकतें हैं, मर्द और औरत, और दोनों की तादाद बराबर है। लेकिन पार्लियामेंट में 10% से ऊपर औरत नहीं। शाम को 6 बजे के बाद औरत का निकलना उसका गुनाह है।
और न्यायालय से लेकर के चिकित्सालय तक और विश्वविद्यालय से लेकर के सरकारी कार्यालय तक जब अकेली औरत जाती है तो आदमी के अंदर का जानवर जाग उठता है और उसकी इज्जत से खेलने के लिए कोई भी शोधा सामने आ जाता है। और अफसोस की बात है कि उसको बचाने वाले अगर एक बेईमान निकलता है, चरित्रहीन निकलता है, तो उसको बचाने वाले एक दर्जन खड़े हो जाते हैं, क्योंकि वो भी उसी पाप में शामिल हैं। और ये काम अभी दिल्ली में हो रहा है। दिल्ली की सरकार से जुड़े हुए आधा दर्जन लोगों के ऊपर औरतों के खिलाफ अपमानजनक आचरण का फैसला है, उनके ऊपर मुकदमा है और दिल्ली का मुख्यमंत्री कहता है कि ये हमारे।